दोस्तों नमस्ते and welcome back to our channel. दोस्तों कल मैं एक्चुअली निकला था पुणे से सातारा के लिए वाया चौफुला। तो दोस्तों कल रात दिक्कत ऐसी हो गई अपनी गाड़ी में, क्या हो, चलते चलते एक ऐसे सुनसान जगह पे ऐसा इंजन में से नॉकिंग के जैसा आवाज़ आने लगा मुझे। तो मैंने थोड़ा सा पहचान लिया कि कुछ तो प्रॉब्लम है इंजन में। मैंने इंजन खोल के जब देखा तो मुझे ऐसी ऑयल जो रहता है ना, वो ऑयल जला हुआ, तो ऐसी बदबू आने लगी थी। आगे जो वीडियो में हुआ, क्या मेरे इंजन में कुछ खराबी आई थी या फिर कुछ हुआ था, ये मैं आपको डिटेल में बोलने वाला हूँ। और अगर ऐसी चीज़ आपके साथ कभी होती है या फिर आपकी गाड़ी में ऐसी परेशानी कब आती है ट्रैवलिंग के दौरान, तो आपको क्या करना चाहिए और क्या-क्या अपने साथ रखना चाहिए गाड़ी में, तो वो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है दोस्तों। तो प्लीज़ बने रहिए अपने चैनल पे और जो वीडियो है अपना वो एंड तक देखिए। तो, तो दोस्तों कल रात में सीन कुछ ऐसा हुआ था, हम तो हम कल निकले थे सात बजे के करीबन पुणे से अप्रोक्सीमेटली, और साढ़े सात, seven thirty, seven forty five को हम चौफुला और सुपा के इन बिटवीन थे। तो एक्चुअली वो रास्ता थोड़ा सा बड़ा ही सुनसान है। तो बीच में से चलते चलते दोस्तों एक चीज़ ऐसी मुझे नोटिस हुई गाड़ी से कि जो गाड़ी का जो इंजन है, जैसे मैं थ्रोटल दे रहा था, एक्सेलेटर दे रहा था, तो जो इंजन में से जो नॉकिंग या फिर सिलेंडर रैटलिंग की जो आवाज़ आती है ना, वो आने मुझे लग गई थी। तो मैंने कहीं पे आ, मुझे कहीं पे ऐसा लगा यार कुछ तो गाड़ी में दिक्कत है। जब जैसे ही मैंने बाहर निकल के देखा मैंने, तो दोस्तों सीन कुछ ऐसा था, गाड़ी में से जो जैसे बॉनेट खुला धुआँ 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 आने लगा था। और एक चीज़ दोस्तों सबसे अहम कि गाड़ी में दोस्तों जो ऑयल बर्न होने की जो स्मेल है वो आई थी। और उसके बाद दोस्तों मैंने क्या किया था आपको मैं बताता हूँ। तो जैसे मैं गाड़ी से बाहर निकला था ना, तब ऐसा हुआ था, मैंने first of all oil check किया अपनी गाड़ी का। बट दोस्तों आपको जैसे मालूम है, अगर कंटिन्यूस कार रनिंग मोशन में है, अगर आप चला के ऑयल लेवल देखते हो तो ऑयल ऑयल लेवल जो है वो ठीक तरह से पता नहीं चलता। बट जैसे दोस्तों मैंने यहाँ से ये ऑयल का जो डिप है वो बाहर निकाला तो पूरा धुआँ बाहर फेंकने लगा था। तो मुझे हंड्रेड परसेंट ये मैंने फाइनलाइज किया था कि अभी इंजन का जो काम है वो हंड्रेड परसेंट खुलेगा ही खुलेगा। क्योंकि क्या होता है दोस्तों, जब यहाँ से जो ऑयल का डीप है वहाँ से अगर आपकी गाड़ी कुछ धुआँ फेंकती है तो hundred and hundred and one percent आपकी गाड़ी में इंजन का जो हेड है, हेड या फिर वॉल बोल सकते हो, उसमें डैमेज हो सकता है। और उस वजह से ही यहाँ से गाड़ी जो धुआँ या फिर ऑयल है वो बाहर फेंकती है। तो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे कुछ लगा नहीं। उसके बाद मैंने क्या किया, मैं मैंने सोचा कि आगे थोड़ा सा चल के अपना गाड़ी कहीं पे लगा लगा लेते हैं काम के लिए। तो उसके बाद दोस्तों एक 100-200 मीटर चलने के बाद मैंने अंदर जो अपना टेम्परेचर मीटर जो रहता है तो उसमें मैंने चेक किया, तो उसमें सडनली गाड़ी का जो टेम्परेचर है वो पूरा एकदम ओवर हीट दिखाने लगा और ओवर हीट की जो इंडिकेशन है वो चलने लगी दोस्तों। तो उसके बाद दोस्तों मैंने तो हंड्रेड परसेंट पूरा आ, मुझे श्योर श्योरिटी हो गया कि इंजन गाड़ी का जो है वो ओवर हीट हो गया। तो दोस्तों इसके बेसिकली दो तीन रीज़न हो सकते हैं। एक्चुअली में मैंने अपनी गाड़ी में से सीएनजी किट जो है वो निकाला था, तो मुझे प्रोबेबली ऐसा लगा कि सीएनजी की वजह से यार कुछ तो गाड़ी के इंजन में दिक्कत आई है, उसकी वजह से गाड़ी में ओवर हीट हुआ है। तो उसको कैसे तो भी मैंने जो एक एचपी का पेट्रोल पंप था तो उसके ऊपर गाड़ी मैंने कैसे तो भी लगाई। और जब मैंने देखा दोस्तों तो गाड़ी का इंजन है वो पूरी तरह से हीट हो चुका था। तो ऐसे में दोस्तों मैंने फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल टॉर्च लगा के इंजन में देखा कहीं पे ऑयल लीकेज है या फिर कूलेंट लीकेज है। तो दोस्तों मुझे कहीं पे ऐसा ऐसा कुछ मिला नहीं। तो उसके बाद फ्रेंड्स मैंने ये जो कूलेंट का लेवल है वो एक्चुअली चेक किया तो उसका जो लेवल था वो पूरा ही डाउन था। तो उसके बाद मुझे देखना था कि इसमें कूलेंट है या फिर नहीं, क्योंकि गाड़ी अगर ओवर हीट होती है तो इसमें से कूलेंट मुझे पक्का मालूम था कि इसमें से कूलेंट पूरा नीचे गया होगा। पर दोस्तों मैंने क्या किया, उसके बाद कम से कम 20-25 मिनट गाड़ी ऐसे ही छोड़ दी कूल होने के लिए। और उसके बाद दोस्तों क्या किया मैंने जो मेरा एक फ्रेंड था उसको कॉल किया। उसको फ्रेंड के कॉल करने के बाद एक उसके फ्रेंड के जान पहचान वाला एक जो इंजीनियर था जो कि गाड़ी का काम कर रहा था फोर व्हीलर वाला का, तो उसको बुला के लिया दोस्तों मैंने। और जैसे दोस्तों वो उसको आने के बाद मैंने सब हकीकत गाड़ी की बोल दी तो गाड़ी में ऐसा हुआ था, तो वो सब देखने लगा। वो उसका पहला मीनिंग था कि गाड़ी अगर आपकी गाड़ी में कूलेंट नहीं है तो वो तो फिर वो कहीं से भी तो भी लीक होना चाहिए। तो जैसे हमने दोस्तों देखा तो यहाँ से तो एक पाइप यहाँ पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों आप यहाँ पे दो पाइप देख सकते हो, ये वाला एक और इसके नीचे वाला। तो ये वाला पाइप जो रहता है वो यहाँ से जाके ये ऊपर वाला जो पाइप आपको दिख रहा है, ये ऊपर वाला इसमें, तो इसमें जाता है इन के लिए। और जो इनलेट है वो है रहता है अपना जो हीटिंग कॉइल रहता है उसका, और वो आउट रहता है, वो आउट यहाँ से आता है और जो यहाँ पे नीचे लगता है। और दोस्तों दिक्कत अपने गाड़ी में ये हुई थी, जो वहाँ से पाइप आ रहा था ये वाला, तो वो पाइप फट गया था यहाँ से। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसा फटा है वो पाइप एक्चुअली। तो दोस्तों ऐसा कुछ यहाँ से पाइप फटा था और इसके कारण जो अपनी गाड़ी का कूलेंट है वो सब निकल गया था। तो दोस्तों ऐसी चीज़ में अगर मैं लकी था ऐसा मुझे बोलना चाहिए, क्योंकि दोस्तों क्या हुआ था, ये पाइप जो है वो इन और आउट के लिए है, जो गाड़ी का अपना हीटर है उसके लिए। तो उस बंदे ने क्या किया, वो जो आउट का जो पाइप है, ये वाला आउट का पाइप रहता है और ये इन वाला पाइप रहता है। तो उसने क्या किया, उसके इन वाला जो पाइप यहाँ से निकला था और यहाँ पे गया था यहाँ पे, तो उसने ये वाला पाइप है ना यहाँ से लूप मार के वापस से नीचे डाल दिया, जो कि इस पाइप का काम कर रहा था। तो फिलहाल तो वो बोला कि आपकी गाड़ी में भी हीटर तो नहीं ऑन होगा, बट आप यहाँ से जा सकते हैं, ऐसा ऐसा गाड़ी में कुछ दिक्कत नहीं है। बट दोस्तों मुझे और एक परेशानी थी गाड़ी में कि अगर दोस्तों क्या होता है ऐसे में, ऐसी चीज़ में ना जब आपकी गाड़ी ओवर हीट हो जाती है तो मैंने एक चीज़ ध्यान में या सीखी बोल सकते हो कि आपकी गाड़ी का स्विच है ना वो कभी भी ऑन नहीं रखना चाहिए। ये तो प्रॉब्लम हमने सॉल्व कर दिया दोस्तों, बट उसके बाद और एक दिक्कत मुझे सामने आई दोस्तों कि वो की वो थी मेरी गाड़ी की जो बैटरी है वो पूरी तरह से डाउन हो चुकी थी। तो दोस्तों क्या होता है, मैंने गाड़ी का जो स्विच है वो इग्निशन ऑन रख के छोड़ दिया था, सब लाइट्स वगैरह सब बंद थी गाड़ी की। बट क्या होता है दोस्तों, आपकी गाड़ी का इंजन जब ओवर हीट होता है तो उस टाइम पे आपकी बैटरी डिस्चार्ज होने लगती है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों कहीं से कैसे तो भी गाड़ी में जंप स्टार्ट करके हमने गाड़ी स्टार्ट कर दी। उसके बाद उस बंदे ने, उस फिटर ने पूरी तरह से गाड़ी मुझे चेक करके दे दी। बट दोस्तों यहाँ से अपने को दो तीन चीज़ें मुझे सीखने को मिलती है। अगर ऐसी कुछ दिक्कत आती है तो आपको, जैसे कि मैंने बोल दिया, अगर दोस्तों आपकी गाड़ी में कभी ऐसा पाइप फट जाता है कूलेंट का, तो आप यहाँ से इन और आउट का जो पाइप है, ये, ये दोनों पाइप इन और आउट, ये इन के लिए जाता है और ये आउट के लिए रहता है पाइप, तो आप यहाँ से भी निकल सकते हो अगर आपकी गाड़ी सुनसान जगह पे हो तो। बट दोस्तों मैं आपको एक रिकमेंडेशन देना चाहता हूँ, आपकी गाड़ी में हर टाइम एक प्लायर तो हंड्रेड परसेंट रहना चाहिए दोस्तों, क्योंकि ये जो रहता है ना, ये काम प्लायर के बिना नहीं हो सकता। इसको इस जो क्लिप है उसको दबा के पूरा आपको निकलना पड़ता है। तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा आपकी गाड़ी में प्लायर होना चाहिए। ठीक है, मेरा नसीब अच्छा था कि ज़्यादा सुनसान वाली जगह पे मेरी गाड़ी बंद नहीं पड़ी। बट अगर आपकी गाड़ी ऐसी जगह पे बंद पड़ती है दोस्तों, तो आपके पास ये कुछ सामग्री रहना चाहिए और आपको ये चीज़ हंड्रेड परसेंट ध्यान में रखनी चाहिए। अगर आपकी गाड़ी बंद पड़ती है तो ये हीटर वाला जो इन है वो उसको आउट के सोर्स में हंड्रेड परसेंट लगवाना है। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैंने इन का जो कपलिंग है, इन का कपलिंग और आउट का कपलिंग लूप मार के जोड़ दिया है। तो ऐसी चीज़ में आपकी गाड़ी में हीटर नहीं चलेगा। पर तो दोस्तों ऐसा कुछ इंसिडेंस मेरे साथ कल हो चुका था। तो अब बारी आती है दोस्तों आपको थोड़ा सा कुछ ज्ञान बांटने की, जो कि मैंने कल मेरे एक्सपीरियंस से मैंने कुछ सीखा है दोस्तों। तो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना चाहिए, आपको फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी गाड़ी में एक प्लायर तो हंड्रेड परसेंट रखना चाहिए। एक प्लायर और एक स्क्रू ड्राइवर आपकी गाड़ी में हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। अगर ऐसी कुछ दिक्कत आपको ट्रैवलिंग के दौरान आती है तो आपको प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना है और उसको रूल आउट करके सॉल्व करना है। तो बेसिकली दोस्तों ये चीज़ आपको हंड्रेड परसेंट ध्यान में रखनी चाहिए। और दोस्तों सबसे बढ़िया, इस ऐसी सिचुएशन में आपको कभी भी पैनिक नहीं होना है। आपको देखना है गाड़ी का इंडिकेशन क्या आ रहा है और गाड़ी में क्या दिक्कत आ रही है, उसके हिसाब से आपको गाइड करना है। अगर हो सके तो आपका कुछ फ्रेंड या फिर जो शोरूम वाला बंदा है उसको आप उसकी हेल्प ले सकते हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों ऐसे चीज़ में ये आपको ध्यान में रखना है प्लायर, और आपको इस जो है वो रखनी चाहिए। दूसरी चीज़ दोस्तों, जब आपकी गाड़ी ओवर हीट होती है तो आपको यहाँ पे ओडो पे मीटर शो करता है। ओडोमीटर पे जो बार है वो डायरेक्ट फुल होता है और यहाँ पे एक ओवर हीट का इंडिकेशन आता है। बट दोस्तों ये ओवर हीट का इंडिकेशन जब आता है ना, तो उसके पहले मैं आपको एक चीज़ बोल देता हूँ कि आपकी गाड़ी आपको हंड्रेड परसेंट इंडिकेट करेगी कि आपकी गाड़ी ओवर हीट होने वाली है या फिर हो चुकी है। दोस्तों एक्चुअली मेरा जो कल का कल का एक्सपीरियंस था तो दोस्तों एक्चुअली जैसे ही मेरा कल का एक्सपीरियंस था, इससे आपको इंडिकेशन गाड़ी ऐसा देती है, जब आपकी गाड़ी चलती है ना तो आपकी गाड़ी फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपकी गाड़ी पिकअप लेना कम कर दी है। आ, मुझे थोड़ा सा एसी में भी कूलिंग बहुत कम फील हुआ था। और दोस्तों उसके बाद आप जैसे ही गाड़ी का एक्सीलेटर दबाते हो गाड़ी में से नॉकिंग की आवाज़ है ना वो बहुत ही प्रीडोमिनेंट आती है दोस्तों। तो आपको उस टाइम पे प्रिकॉशन लेना है। प्रिकॉशन नहीं बोल सकते हो मैं आपको कॉशियस होना है आपको बोल देखना है कि आपकी गाड़ी में ऐसा कुछ प्रॉब्लम है इंजन में। और तीसरी बात दोस्तों सबसे अहम जो है गाड़ी का इंजन जैसे ही ओवर हिट होने लगता है तो आपकी गाड़ी में से ऑयल की जो बदबू है जलने की वो आने स्टार्ट हो जाती है। वो प्रिलिमिनरी आपको इंडिकेट करता है कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है वो ओवर हीट होता है। बट दोस्तों इस चीज़ में क्या हुआ था, अगर आपका सेंसर जो है थर्मोस्टेट वॉल जो है, थर्मोस्टेट सेंसर जो है, अगर वो काम नहीं करता है तो आपको यहाँ पे इंडिकेशन जल्दी नहीं आएगा। बट ये जो मैं आपको जो बोल रहा हूँ वो इंडिकेशन आपके इंफॉर्मेशन के लिए आप अगर वो से सेंसर भी फेल हो जाता है तब भी आप आपका जो गाड़ी है वो आप जज कर सकते हो। तो बेसिक दोस्तों और जो चीज़ें हैं ओवर हीट होने के कारण एक्चुअली दो तीन है जो जैसे कि मुझे समझ में आ गई दोस्तों कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपका जो कारण है ओवर हीट होने का, रेडिएटर के एडजस्ट एकदम चिपक के जो फ़ैन होता है जो कूल करता है दोस्तों, जो घूमता रहता है, हमने अपने बहुत बहुत टाइम अपने अपने बहुत टाइम दोस्तों देखा होगा कि रेडिएटर के बाजू में एक फ़ैन फ़ैन रहता है, वो घूमता है गाड़ी चालू होने के बाद। बट दोस्तों कुछ कुछ गाड़ियों में अगर वो फ़ैन फेल हो जाता है, अगर उस फ़ैन का फ्यूज़ निकल जाता है दोस्तों, तो उस टाइम पे क्या होता है दोस्तों, उस फ़ैन रोटेट न होने की वजह से आपकी गाड़ी का हीट जो है बढ़ जाता है इंजन का, और उसकी वजह से यहाँ पे दिक्कत आ सकती है। तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अगर आपकी गाड़ी हीट हो रही है तो आपका जो फ़ैन है रेडिएटर वाला वो चल रहा है कि नहीं, उसका अगर वायरिंग में कुछ दिक्कत है या फिर उसका फ्यूज़ गया है वो देखना है। अगर इन तीनों में से कुछ नहीं है तो आपको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपको देखना है कि आपकी गाड़ी में जो इंजन में कूलेंट है, कूलेंट्स के पाइप है या फिर वो रेडिएटर वगैरह है, उसको कुछ इंजुरी या फिर डैमेज वगैरह हुआ है या फिर या फिर पाइप क्रैक्स वगैरह हुआ है क्या, जहाँ से आपका कूलेंट लीकेज हुआ है। तो बेसिकली अगर आपको लीकेज आइडेंटिफाई करना है और उसके हिसाब से आपको डिसीजन लेना है। बट दोस्तों और एक चीज़ सबसे अहम मैं आपको बोलूँगा, अगर ऐसी कुछ सिचुएशन आती है तो आपको फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपकी गाड़ी सेफ जगह पे पार्क करवानी है और उसके बाद जो इंजन है इंजन को कूल करने के लिए गाड़ी का first of all switch off करना है और उसके बाद बॉनेट ओपन करके आपको 20-25 मिनट कुछ नहीं करना है, गाड़ी का इंजन पूरा ठंडा होने देना है। उसके बाद आपको गाड़ी प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करना है, उसको रिप्लेस करवाना है या फिर उसको पाइप चेंज करवाना है, पाइप चेंज करवा सकते हो या फिर जैसे मैंने लूप लगवाया है उसको लूप लगवा के रेडिएटर का जो कैप है वो खोलना है, उसके बाद कूलेंट डालना है और उसके बाद आपको गाड़ी कुछ देर के लिए ऑन रखनी है दोस्तों। बट दोस्तों ये चीज़ अगर आपको कुछ जगह पे काम आ सकती है। अगर आप कुछ ऐसे ही वीरान जगह पे फंसे हो तो उसके लिए एक्चुअली दोस्तों मैं रिकमेंड करूँगा आपको, अगर निकलना है उस जगह से और पाइप फटा है तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा, कर दूंगा कि आपकी गाड़ी को आपको एट रेस्ट पे रखना है एक आधे घंटे के लिए एटलीस्ट। यहाँ पे पूरा आपको वॉच देखना, वॉच करना है कि आपकी गाड़ी का पूरा टेम्परेचर डाउन हुआ है। उसके बाद आपको जो रिजर्वायर है कूलेंट का उसको फुल करवाना है, रेडिएटर में पूरा पानी पानी डालना है और वहाँ से आपको एकदम सही सलामत निकलना है जब तक आपकी आप ठीक तरह से ठीक जगह पे और सेफ जगह पे नहीं पहुंचते तब तक दोस्तों। दोस्तों यही मुझे कुछ एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करना था। दोस्तों बने रहिए अपने चैनल पे और ऐसे ही वीडियोस के लिए अपने चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you, thanks a lot for watching दोस्तों।